नमस्कार दोस्तों, मैं जय आप सबका हमारे YouTube channel Gaming Bhaiji में एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत करता हूं। तो भाई WCC3 का फुल वर्जन हम लोगों को अब मिल चुका है, लेकिन WCC3 में भी बहुत सारे ऐसे फीचर हैं जो हम लोगों को पूरी तरह से अनलॉक नहीं मिलते। कुछ ही फीचर ऐसे हैं जो हम लोगों को अनलॉक मिलते हैं, चाहे फिर वो गेम प्लेइंग मोड हो, कस्टमाइज का ऑप्शन हो या फिर और कुछ। तो इसका सोल्यूशन क्या है? हम इसका सोल्यूशन ढूंढते हैं Mod Application. लेकिन क्या WCC3 की Mod Application हम लोगों को अपने मोबाइल में डाउनलोड करनी चाहिए? क्या ये सिक्योर है? क्या इसका फ़ायदा है? ये इस वीडियो में मैं आप लोगों को बताने वाला हूँ। तो आप लोगों को आज की वीडियो पूरी देखनी है, क्योंकि Mod Application क्या होती है, क्या इसका काम होता है, सब कुछ जानकारी मैं आप लोगों को देने वाला हूं। तो भाई जल्दी से एक बार वीडियो को लाइक कर दीजिए और अपने दोस्तों के साथ भी शेयर कर दीजिए, ताकि वो भी हमारी वीडियो को देखकर थोड़ी सी इन्फॉर्मेशन पा सकें। साथ ही चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें, साथ में Bell Icon को दबा लें और ऑल पर क्लिक कर लें, ताकि जब भी हमारी कोई नई वीडियो आए तो आप लोगों को उसकी नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल जाए। तो ज़्यादा समय न बर्बाद करते हुए चलिए शुरू कर लेते हैं आज की हमारी वीडियो। तो भाई सबसे पहले तो आप लोगों को ये पता होना चाहिए कि Mod Application होती क्या है। तो दोस्तों ये तो आप सब जानते हैं कि हम किसी भी गेम को डाउनलोड करते हैं तो उसके साथ कुछ फाइल्स भी डाउनलोड होती हैं, और यदि आप एंड्रॉयड के ऑप्शन में जाकर फाइल मैनेजर में चेक करोगे तो वहाँ पर आप लोगों को OBB files मिलेंगी। कुछ हैकर या फिर कह लीजिए जिनको टेक्निकल नॉलेज है, वो अपनी नॉलेज का इस्तेमाल करके इन OBB files में थोड़ा बहुत चेंजेस कर देते हैं, और उन चेंजेस के कारण ही हम लोगों को गेम या फिर किसी एप्लीकेशन में बहुत सारे फीचर फ्री में मिलने लग जाते हैं। और इस प्रोसेस के बाद जो कस्टमाइज एप्लीकेशन या फिर गेम एप्लीकेशन बनती है उसे ही Mod Application कहा जाता है। एक तरह से देखें तो भाई हम इसको हैक नहीं बोल सकते, इसको कस्टमाइज एप्लीकेशन बोल सकते हैं। जिस प्रकार व्हाट्सएप को कस्टमाइज करके जीबी व्हाट्सएप बनाया गया है, उसी प्रकार WCC3 को कस्टमाइज करके WCC3 की Mod Application बनाई जाती है। लेकिन अब क्वेश्चन ये उभरता है, क्या ये एप्लीकेशन हम लोगों को अपने मोबाइल में डाउनलोड करनी चाहिए? क्या ये एप्लीकेशन सिक्योर होती है? तो भाई ये एप्लीकेशन सिक्योर नहीं होती हैं, आप अपने रिस्क पर अपने मोबाइल में इनको इंस्टॉल कर सकते हैं। साथ ही आप इन एप्लीकेशन को थर्ड पार्टी साइट से डाउनलोड कर सकते हैं जो कि वेरीफाइड साइट्स नहीं होती हैं। साथ ही इनके डेवलपर का भी अता पता नहीं होता है, इसमें कितनी सिक्योरिटी होती है, क्या सिक्योरिटी पैच इसमें इस्तेमाल किया गया है, इसके बारे में भी कुछ जानकारी नहीं होती है। तो भाई आप अपने रिस्क पर ही अपने मोबाइल में इन एप्लीकेशन को इंस्टॉल कर सकते हैं। तो भाई अब क्वेश्चन उभरता है, क्या हम लोगों को Mod Application इंस्टॉल करने के बाद सारे गेम प्लेइंग मोड्स बिल्कुल फ्री में खेलने के लिए मिल जाते हैं? तो मेरे भाई ऐसा कुछ भी नहीं होता। केस आप WCC2 का ही उठा लीजिए। WCC2 में हम लोगों को टूर्नामेंट अनलॉक करने के लिए कॉइन्स की जरूरत पड़ती थी, और जो Mod Application हम डाउनलोड करते थे उसमें हम लोगों को अनलिमिटेड कॉइन्स मिलते थे। लेकिन क्या हम उनकी मदद से किसी भी टूर्नामेंट को अनलॉक कर पाते थे?
नहीं कर पाते थे। इसका क्या कारण था वो मैं आप लोगों को बताऊंगा, लेकिन उससे पहले एक बार वीडियो को यार लाइक कर दो। तो भाई एक बार सोचो कि WCC2 में अनलिमिटेड कॉइन्स मिल गए, लेकिन फिर भी हम अनलॉक क्यों नहीं कर पाते थे? क्योंकि WCC2 हो या फिर WCC2, हम लोग तभी किसी भी फीचर या फिर गेम प्लेइंग मोड को अनलॉक कर पाएंगे जब हम लोगों ने साइन इन कर रखा हुआ गूगल प्ले सर्विस के द्वारा। यानी कि गूगल का जो जीमेल अकाउंट है हमारा, वो हमारे WCC2 या फिर WCC3 के साथ अटैच होना चाहिए या फिर हमारा गेम फेसबुक के साथ लिंक होना चाहिए। लेकिन किसी भी Mod Application में ना तो आप फेसबुक के जरिए लिंक कर पाओगे, ना ही आप जीमेल के जरिए लिंक कर पाओगे, और इसी कारण आपके पास अनलिमिटेड कॉइन्स तो होंगे लेकिन आप किसी भी गेम प्लेइंग मोड्स या फिर फीचर को अनलॉक नहीं कर पाओगे। और दूसरा Mod Application का जो सबसे बड़ा डिसएडवांटेज है वो ये है कि इन एप्लीकेशन में बग बहुत सारे होते हैं। जो बेस फाइल्स होती हैं, जो सोर्स कोड होते हैं, उनके साथ यहाँ पर थोड़ी सी छेड़छाड़ की जाती है और उस कारण ये गेम कई बार हैंग भी हो जाते हैं और आप लोगों को आपका मोबाइल स्विच ऑफ करके फिर से रिस्टार्ट करने की ज़रूरत पड़ती है। कई बार गेम अटक अटक कर भी चलता है। तो ऐसे कुछ बग्स हैं जो आप लोगों को Mod Application के दौरान देखने को मिल सकते हैं। तो मैं तो लास्ट में यही रिकमेंडेड करूंगा कि आप Mod Application का इस्तेमाल ना करें तो ही बढ़िया होगा। थोड़ा सा सब्र कर लें, क्योंकि एक समय ऐसा आएगा जब आप लोगों के साथ बहुत सारे प्लेटिनियम कॉइन्स हो जाएंगे और आप आसानी से WCC3 के सारे गेम प्लेइंग मोड्स और फीचर को अनलॉक कर पाओगे। तो सही रास्ता चुने, एकदम से शॉर्टकट ना चुने तो ही बढ़िया होगा। उम्मीद करता हूँ आप लोगों को वीडियो पसंद आई होगी। पसंद आई है तो वीडियो को लाइक जरूर करें, साथ ही अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सबसे पहले सब्सक्राइब कर लें, साथ में Bell Icon को दबाएं और ऑल पर क्लिक कर लें ताकि जब भी हमारी कोई नई वीडियो अपलोड हो आप उसकी जानकारी आप लोगों को सबसे पहले मिल जाए। तो दोस्तों मिलते हैं बहुत जल्द एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय, जय हिंद।